हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Cooking with Amrita में। आज मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ आलू की बर्फ़ी की। जी हाँ, आपने सही सुना, आलू की बर्फ़ी जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। इसके लिए मैंने 400 ग्राम या 6 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसे मैंने उबाल लिया है। इन सभी उबले हुए आलूओं का छिलका हम हटा लेते हैं। छिलके को हटाने के बाद अब हम इन सभी आलूओं को कद्दूकस कर लेंगे। यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और इसके साथ ही साथ ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। सभी आलूओं को मैंने कद्दूकस कर लिया। अब हम हलवा बनाने की प्रोसेस की तरफ आगे बढ़ते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में सभी कद्दूकस किए हुए आलू को डाल दिया है और इसके साथ ही इसमें मैंने एक कप या फिर 200 ग्राम चीनी डाल दी है। अब कढ़ाई को हम गैस पे चढ़ाते हैं और आलू और चीनी को मीडियम हीट पे पकाएंगे। आलू और चीनी को हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि आलू जल नहीं जाए। साथ ही पकाने से चीनी भी धीरे-धीरे मेल्ट होगी और वो आलू में मिक्स हो जाएगी। इसे हम 4-5 मिनट तक इसी तरह लगातार चलाते हुए भूनते रहते हैं, जिससे कि यह बिल्कुल एक सार हो जाता है। अब इसमें मैंने आधा कप खोया या मावा डाला है। यह बिना चीनी वाला मावा है। इसके साथ ही मैंने इसमें 3 से 4 बड़े चम्मच देसी घी के डाल दिए हैं। और अब हम देसी घी और मावा को आलू और चीनी के साथ मिक्स करते हुए पकाते हैं। धीरे-धीरे पकाते हुए मावा आलू और चीनी के साथ एक सार हो जाता है। अब मैं इसमें 2 इलायची के बीजों को कूटकर आलू के मिश्रण में डाल दूंगी और इसे मिक्स करूंगी। अब इस मिश्रण में मैं एक pinch dry yellow food colour डाल रही हूँ। इसकी जगह पे आप लिक्विड फूड कलर का भी यूज कर सकते हैं। और इसमें मैंने येलो कलर लिया है। आपको अगर ऑरेंज कलर पसंद हो तो ऑरेंज कलर भी ले सकते हैं। कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन कलर डाल के बर्फ़ी का रंग बहुत अच्छा लगता है। यदि आप चाहें तो कलर का यूज़ नहीं भी कर सकते हैं। अब कलर को मैंने आलू के मिश्रण में बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, ताकि यह बिल्कुल सारे मिश्रण में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। मिक्स करते हुए भूनते हुए आलू अब सब एक जगह इकट्ठा होने लगा है। इसका मतलब है कि यह बर्फ़ी बनने के लिए तैयार है। तो अब मैं एक प्लेट लेती हूँ और प्लेट में थोड़ा सा देसी घी लगाकर प्लेट को ग्रीस कर लेती हूँ। इसके साथ ही मैंने गैस को बंद कर दिया है और बर्फ़ी के मिश्रण को मैंने प्लेट में निकाल लिया। प्लेट में बर्फ़ी के मिश्रण को हम अच्छी तरह से फैला लेते हैं।
बर्फ़ी के मिश्रण के ऊपर मैंने काजू और बादाम थोड़े से भुने हुए डाल दिए हैं, जो दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं। आप अपनी पसंद का कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और अब मैं बर्फ़ी को सेट होने के लिए तीन से चार घंटे छोड़ देती हूँ। चार घंटे के बाद मैं इसे कट कर लेती हूँ। आलू की बर्फ़ी को आप फ्रिज में रख के आठ से दस दिन आराम से यूज़ कर सकते हैं। कट करने के बाद यह दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं और बिल्कुल खोए की बर्फ़ी की तरह दिखते हैं। एक बार आप आलू की बर्फ़ी ज़रूर बनाएँ और आपको ये कैसी लगी मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में शेयर करें।